Hello my dear CUET students, Himalaya job के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं अमित चौधरी एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में अपन बातचीत करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ आर्ट्स, साथ में CUET UG 2025 की तैयारी, how to start preparation. अगर अभी तक आपने अपने बोर्ड्स के साथ में अपनी सीयूईटी की प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है तो आज मेरी बातें सभी ध्यान से सुनेंगे और अपनी प्रिपरेशन आज से ही स्टार्ट करेंगे। मैं बहुत ही प्यारी सी रणनीति, बहुत ही शानदार सी स्ट्रेटेजी आप सभी को आज बताने वाला हूं। देखिए, इसमें अपन बातचीत करेंगे टेस्ट सीरीज के बारे में, अपनी क्या स्ट्रेटेजी रहने वाली है उसके बारे में, और अपना स्टडी मटेरियल कैसा होना चाहिए, कैसी चीजें हमारे पास होनी चाहिए जिससे हम आसानी से पढ़ सकें और हर एक चीज हमारे अच्छे से क्लियर हो जाए। तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का himalaya edu hub के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आप सभी एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे, वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे, वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर देंगे। चलिए दोस्तों, चलते हैं अपन। बेसिकली आज अपन बातचीत सिर्फ और सिर्फ आर्ट्स वाले जो बच्चे हैं उन्हीं को फोकस करके करेंगे। अपने एक अगले वीडियो के अंदर अपन बातचीत साइंस के जो स्टूडेंट्स हैं, कॉमर्स के जो स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए भी बातचीत करेंगे। बट साइंस और कॉमर्स वाले बच्चे भी इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखें, क्योंकि मैं बहुत सारी चीजें आपको ऐसी बताने वाला हूं जो आपकी डेली लाइफ, जो आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को फाइट करने के लिए आपकी सहायता करेगी। चलिए दोस्तों, चलते हैं और शुरुआत करते हैं छोटे से टॉपिक से। और वो छोटा सा टॉपिक अपना सबसे पहले क्या होगा बेटा? Test series. अब यह टेस्ट सीरीज क्या है सर? देखो मैं बताता हूं आपको एक बात। टेस्ट सीरीज, वीडियो को अंत तक जरूर देखना बेटा, अंत तक वीडियो देखना बड़ा जरूरी है, नहीं तो आपको चीजें अच्छे से समझ में नहीं आएंगी। देखो टेस्ट सीरीज के बारे में अपन बातचीत करते हैं। ये टेस्ट सीरीज क्या होती है सर? आपने बचपन में देखा होगा, आपको साइकिल लाके दी थी। खैर आपका तो अभी भी बचपन है, बट अगर मैं मेरे बचपन की अगर मैं बातचीत करूं तो मुझे साइकिल लाके दी और फिर मुझे कहा कि चलाओ। तो बचपन में मुझे वो साइकिल क्या घर के अंदर ही चलाने देते थे। बड़ा सा घर है और घर का मेन गेट है, उसके बाहर जाने नहीं देते थे कि बाहर सड़क है, गाड़ी वाड़ी आती है, कहीं लग जाएगी, तो घर से बाहर जाना ही नहीं है, साइकिल यहीं पे चलाओ। तो मुझे मेरी साइकिलिंग की जो प्रैक्टिस थी वो कहाँ हुई भाई? घर के अंदर ही हुई साइकिलिंग की प्रैक्टिस। फिर मुझे बोले कि ठीक है, अब हमें विश्वास हो गया और अब तुम साइकिल बाहर भी चला सकते हो। सिर्फ घर वालों को विश्वास नहीं हुआ था, विश्वास मुझे भी हो गया। पहले तो मुझे नहीं था कि मैं बाहर चला सकता हूँ क्या सड़क पे, बट कुछ दिन मैंने घर पे प्रैक्टिस की और मैं सीख गया और फिर मुझे समझ में आ गया कि हाँ अब मुझे विश्वास है, मैं साइकिल को बाहर चला सकता हूँ। थोड़े दिन मैंने बाहर रोड पे साइकिल चलाई। वो रोड कौन सी, वो हमारे गांव वाली रोड। अब उस पर इतनी गाड़ियां नहीं आती जितनी गाड़ियां उस पास में शहर वाली जो रोड है उस पर आती जाती थी। फिर मेरा सपना हो गया कि यार मैं इस शहर वाली रोड पे और भगा के देखूं साइकिल को। और मैंने घर पे बातचीत की, मैं कहा मैं यहाँ साइकिल को भगाना चाहता हूँ। घर वालों ने कहा पहले यहाँ तो ढंग से चला।
मैंने और चलाई और प्रैक्टिस की, गांव वाली जो हमारी सड़क थी उस पर जहां व्हीकल्स कम आते थे तो वहां मैंने अच्छी खासी प्रैक्टिस की। उसके बाद क्या हुआ, प्रैक्टिस करने के बाद मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आया। मैं कहा हाँ अब तो मैं साइकिल को शहर वाली जो सड़क है जहाँ पे बहुत सारी गाड़ियाँ आती जाती हैं, जहाँ पे बहुत सारे व्हीकल्स आते हैं, वहाँ भी मैं अब साइकिल चला सकता हूँ। और फिर इस कॉन्फिडेंस के साथ मैं शहर वाली जो सड़क है, हाईवे जो है, उस पर साइकिल लेके गया और वहाँ मैंने साइकिल चलाई। मुझे कोई नुकसान हुआ, कोई नुकसान नहीं हुआ सॉरी, और मुझे बहुत ही मज़ा आया। तो यह प्रोसेस क्या थी, ये प्रोसेस थी आपकी Test series के लिए मैंने आपको बताई थी। हाईवे पे अगर आपको साइकिल चलानी है तो पहले साइकिल चलाने की प्रैक्टिस करनी होगी। उसी प्रकार से देश की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी में अगर आपको एडमिशन लेना है, सीयूईटी का जो पेपर होता है वो पेपर देने से पहले वैसा ही पेपर आपको पहले कई बार देना होगा, और उसी चीज का नाम क्या है बेटा, Test series. इसी को बोलते हैं Test series. देखो अब हम आपको किस तरह से Test series करवाते हैं और आपको किस तरह से Test series को करना चाहिए, सारी बातें मैं बताता हूँ। Test series के बेटा स्टेप्स होते हैं। जैसे मैंने साइकिल के स्टेप्स बताए आपको, मैं पहले घर के अंदर साइकिल चलाता था, फिर हमारे गांव वाली जो सड़क थी घर के बगल से, मैं उसके ऊपर साइकिल चलाता था, फिर धीरे धीरे मैं हाईवे की तरफ पहुंचा, और अब तो चलो अपन बाइक वाइक चला लेते हैं यार, ठीक है। तो चलो, तो Test series के भी ये लेवल्स होते हैं। अब जैसे Test series का फर्स्ट लेवल क्या होता है बेटा, चैप्टर वाइज टेस्ट होंगे या फिर टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे। कौन से होंगे, चैप्टर वाइज टेस्ट होंगे या फिर टॉपिक वाइज। ये लेवल कौन सा है अपना, ये लेवल है अपना घर के अंदर साइकिल चलाने वाला। अब नेक्स्ट लेवल पे चलते हैं, गांव वाली जो सड़क है उस पे साइकिल चलाएंगे। वो क्या होना चाहिए हमारा कि तीन चैप्टर, तीन चैप्टर या फिर चार चैप्टर का एक साथ टेस्ट हो। ये कौन सी हो गई अपनी भाई, अपने गांव वाली सड़क हो गई। अब कहां चलेंगे बेटा अपन, हाईवे पे। अब हाईवे पे चलना है अपने को, तो कंप्लीट बुक, बुक आएगी अब कंप्लीट टेस्ट। अब क्या होंगे बेटा, कंप्लीट टेस्ट होंगे। समझ गए मेरी बात? तो आपको किस तरह से टेस्ट देने हैं, चैप्टर वाइज, फिर तीन चार चैप्टर एक साथ मिक्स करके, और फिर कंप्लीट बुक का टेस्ट आपको देना है। जैसे आर्ट्स वाले बच्चे, आपके पोल साइंस की कितनी बुक है बेटा, दो बुक आपकी पोल साइंस की। तो पहले आपके चैप्टर वाइज टेस्ट आपको देने हैं, चैप्टर वाइज टेस्ट के बाद में आपको तीन चार चैप्टर एक साथ मिक्स करके उनके क्वेश्चंस को मिक्स करके उनके टेस्ट देने हैं, और उसके बाद में एक कंप्लीट बुक जो है वहां से क्वेश्चंस देने हैं। और उसके बाद अगर अपन हाईवे से भी आगे की बातचीत करें कि अब अब हमें वो जो विमान कौन सा होता है भाई, वो लड़ाई वाला फाइटर जेट, फाइटर जेट, कि अब हमें फाइटर जेट उड़ाना है, तो फिर आप दोनों बुक से मिक्स क्वेश्चन दें, वो क्या हो गया अपना फाइटर जेट। चलिए तो पहली बात अपनी हुई मुख्य टेस्ट सीरीज वाली। अब देखो टेस्ट सीरीज के अंदर बच्चे गलतियां क्या करते हैं, मैं आपको वो भी बता देता हूं, वो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। गलती यह है बेटा कि जैसे आपने कोई टेस्ट दिया, आपके आज पेपर के अंदर, आपका जो आज मान लो पेपर लिया, उस पेपर में आपके कितने क्वेश्चन थे, कितने क्वेश्चन थे, मान लो दस क्वेश्चन थे। आपने दस में से कितने क्वेश्चन सही किए बेटा, छह क्वेश्चन आपने सही किए। गलत कितने क्वेश्चन किए, तीन क्वेश्चन आपने गलत किए। आपने एक क्वेश्चन जो था उसको अटेम्प्ट ही नहीं किया। ओके, अब आप लोग क्या करोगे, जब आप रिजल्ट देखोगे तब आप यही देखोगे कि हाँ ठीक है मेरे छह सही हुए। आपकी नजर कहाँ जाएगी, सिर्फ सही हुए हैं वहां जाएगी, आपके नंबर आए हैं छह, वहीं आपकी नजर जाएगी, आपकी नजर यहां नहीं जाएगी गलत कितने हुए। ये मैंने एक छोड़ा तो छोड़ा क्यों, बल्कि सबसे जरूरी चीज यही होती है, यहीं से आप सीखते हो कि ये मेरे जो तीन सवाल गलत हुए हैं, रॉन्ग हुए हैं, ये क्यों हुए हैं, इनके पीछे कारण क्या है, और ये जो एक सवाल मैंने छोड़ा है ये सवाल मैंने क्यों छोड़ा है, और मेरे जो ये छह सवाल सही हुए हैं इनमें से मेरे तुक्के से कितने हुए, क्योंकि मुझे पता है आप तुक्का सभी मारते हो और तुक्का मारने की एक कला होती है, वाकई में होती है। तुक्का मारने की कला भी मैं आपको कुछ दिन में सिखाऊंगा, पक्का सिखाऊंगा कि तुक्के कैसे मारते हैं और उन तुक्कों में एक्यूरेसी कैसे आती है अच्छे से, है ना। तो तुक्के वाला वीडियो भी मैं आपके लिए जरूर लेके आऊंगा, चैनल को सभी सब्सक्राइब जरूर कर देंगे ताकि जैसे अपना तुक्के वाला वीडियो आए सभी के पास में फटाक से नोटिफिकेशन आ जाए, है ना। तो एक चीज हो गई अपनी ये टेस्ट सीरीज, I hope कि आपको चीजें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब टेस्ट सीरीज को आपको किस तरह से करना है, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, चाहे आपके क्वेश्चन गलत हो, चाहे आपने क्वेश्चन छोड़े हो, चाहे आपके क्वेश्चन सही हुए हो, दस क्वेश्चन का अगर आपने एक टेस्ट पेपर दिया है तो वो दस के दस क्वेश्चन आप अपने घर पे जाके अच्छे से सोल्व करोगे, उनके बारे में अच्छे से पढ़ोगे, विद एक्सप्लेनेशन आपको चीजें अच्छे से पढ़नी है, तब जाके वो चीजें आपके लिए बहुत ही अधिक प्रोडक्टिव होंगी। चलो इसके बाद में अपन बातचीत करेंगे। चलो एक मैं आपको टेस्ट सीरीज सजेस्ट कर ही देता हूं बेटा, himalaya edu hub का जो ऐप है आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो, और जो बच्चे ऑफलाइन टेस्ट सीरीज देना चाहते हैं वो बच्चे ऑफलाइन भी टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। himalaya edu hub का एप्लीकेशन डाउनलोड करें, आपको ह्यूमैनिटीज की टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी, साइंस स्ट्रीम की टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी, कॉमर्स की मिल जाएगी, एग्रीकल्चर की मिल जाएगी, सारी की सारी टेस्ट सीरीज आपको हमारे ऐप पे मिल जाएंगे। तो आप अपने प्ले स्टोर से, एप्पल स्टोर से, ऐप स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं himalaya edu hub, और आप रेगुलर अपने टेस्ट दे सकते हैं, जिससे आपके बोर्ड्स के साथ साथ में और आपकी CUET की प्रिपरेशन भी होती रहे। ओके, तो पहली बात थी अपनी ये टेस्ट सीरीज के बारे में। उसके बाद में अपन बातचीत करेंगे बेटा किसके बारे में, नेक्स्ट पॉइंट क्या था बेटा अपना, स्ट्रेटेजी। ओके, अब अपन बातचीत करेंगे स्ट्रेटेजी क्या रहेगी अपनी, अपनी स्ट्रेटेजी इसके लिए क्या रहने वाली है। चलो स्ट्रेटेजी के बारे में अपन डिस्कशन करते हैं। देखो स्ट्रेटेजी में सबसे पहली चीज अगर मैं किसी चीज को मानता हूं वो मैं मानता हूं बेटा कंटिन्यूटी। आपको अगर अच्छे से पढ़ना है निरंतरता, इसको क्या बोलते हैं बेटा इंग्लिश में? कॉन्टिन्यूटी, है ना, कॉन्टिन्यूटी, समझ जाओगे ना सब। स्ट्रेटेजी तो सबसे पहली चीज होनी चाहिए बेटा निरंतरता। देखो कोई मैटर नहीं करता आप दस घंटे पढ़ते हो, बीस घंटे पढ़ते हो, जरूरी है कि अगर आप रोज तीन घंटे भी पढ़ते हो तो क्या वाकई में आप तीन घंटे रोज पढ़ते हो? क्योंकि अगर आप ऐसे पढ़ रहे हो कि आज मैं दस घंटे पढ़ लिया, चार दिन मैंने कुछ पढ़ा ही नहीं, पांचवें दिन मैं ग्यारह घंटे पढ़ लिया, फिर आठ दिन मैंने कुछ नहीं पढ़ा, फिर मैं एक दिन तीन घंटे पढ़ा, तो ये ये जरूरी नहीं है भाई, फिर रहने दो, फिर मत करो तैयारी। निरंतरता, कंटिन्यूटी बड़ी ही जरूरी है। आप तीन घंटे पढ़ते हो, रोज पढ़ो तीन घंटे, एक प्रॉपर आपके पास में टाइम टेबल होना चाहिए, मतलब आपको टाइम मैनेज करना आना चाहिए, टाइम मैनेजमेंट, कि कितना समय आपको कहाँ लगाना है, कितना समय आपको पढ़ाई में लगाना है, कितना समय आपको टीवी देखने में लगाना है, कितना समय आपको बाहर खेलने में लगाना है, कितना समय आप मम्मी पापा के साथ बातें करने में लगाओगे, अपने दोस्तों के साथ खेलने जाओगे, सोवोगे कितनी देर, वो सारी की सारी चीज़ें जो होती हैं उनका मैनेजमेंट करना बहुत ही आवश्यक होता है विद्यार्थी जीवन में। या फिर आप अगर विद्यार्थी जीवन की बात ना करें, भले ही विद्यार्थी ना हो, कोई भी ऑफिशियल व्यक्ति हो, कुछ भी हो जो करते हो, तो टाइम मैनेजमेंट सभी की लाइफ के लिए बड़ा ही जरूरी है। जिसकी लाइफ में टाइम मैनेजमेंट है वाकई में उनकी लाइफ बहुत ही शानदार होती है। स्ट्रेटेजी के अंदर निरंतरता, आप चाहे तीन घंटे पढ़ें, आप रोजाना पढ़ें। उसके बाद टाइम मैनेजमेंट, इसके बाद में मैं आपको एक फैक्टर और बताता हूं, ओवर कॉन्फिडेंस। अगर आप में से किसी भी बच्चे को ओवर कॉन्फिडेंस आ जाए तो बेटा आप समझ लेना कि आप क्या हो गए, फेल हो गए। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए। अब ओवर कॉन्फिडेंस के बारे में मैं आपको बता देता हूँ क्या होता है। देखो कई बार हम मान लो कोई टेस्ट देते हैं और उस टेस्ट में जो क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस का जो लेवल है वो ऐसा नहीं है जैसा कि होना चाहिए। तो उसकी वजह से क्या होता है कि मान लो आपका कोई भी फर्स्ट चैप्टर उठा सकते हो आप किसी भी बुक से, और फर्स्ट चैप्टर आपने अच्छे से पढ़ लिया, अपन जैसे हिस्ट्री का उठा लेते हैं, अपना हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर है बीड्स बोन्स एंड ब्रिक्स वाला, है ना, इंडस वैली सिविलाइजेशन वाला अपना फर्स्ट चैप्टर है। तो अपन ने वो चैप्टर उठा लिया और अपन ने वो चैप्टर पढ़ भी लिया। अब अपने को दस एमसीक्यू दिए गए हैं करने के लिए कि बेटा आप ये दस क्वेश्चंस कीजिए। अब किया क्या बेटा, ये जो दस एमसीक्यू हैं इनकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो अब अपने क्या होगा, अपने सारे सही हो जाएंगे, क्योंकि आप देखेंगे कि इनके जो ऑप्शंस हैं वो बड़े ही दूर दूर ऑप्शंस हैं। मतलब एक नाम ऐसा है जो अपन ने बुक में पढ़ा है, फिर बचे हुए जो तीन नाम ऑप्शन में वो ऐसे नाम है जो अपने बुक में नहीं पढ़े, तो सीधी सी बात अपन सोचेंगे यही पढ़ा होगा, फिर बुक में इसको ठीक करते हैं। तो इस तरह से हमारे नंबर कितने आ गए बेटा, दस में से दस आ गए। और अपन क्या सोचेंगे कि अब तो अपन सीयूईटी निकालेंगे बहुत ही अच्छे मार्क्स से।
तो Test series की आपकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी होनी चाहिए, बहुत ही प्यारी Test series होनी चाहिए, नया पैटर्न होना चाहिए Test series का, क्वेश्चंस का जो नेचर है, क्वेश्चंस की जो डिफिकल्टी लेवल है वो एग्जैक्टली वैसा ही होना चाहिए जिस पैटर्न से सीयूईटी करवा, जो सीयूईटी आपकी एग्जाम है उसमें उसी पैटर्न से जो क्वेश्चन आ रहे हैं उसी तरीके के डिफिकल्टी लेवल आपका Test series का होना चाहिए। और हमारी himalaya edu hub की जो Test series है वाकई में उसी पैटर्न पे आधारित है, इसीलिए हर बार Test series में से ही as it is question CUET exam में पूछ लिए जाते हैं। चलिए, तो ये अपना मैटर था बेटा एक प्यारी सी स्ट्रेटेजी के बारे में, किस तरह से आपको चीजें कैसे करनी है। ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। अगर ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, ऐसे छोटे मोटे टेस्ट देख के अगर आप पूरे में से पूरे मार्क्स लेके आते हो और फिर आप मेन एग्जाम में बैठते हो तो उस दिन आपके तोते उड़ जाएंगे, है ना। समझ रहे हो मेरी बात? तो आपको एकदम शानदार चीजें पढ़नी है। आप ऐसे मत देखो कि यहाँ पर कोई चीज बहुत ही सस्ती मिल रही है तो हम इसको खरीद लेते हैं। नहीं बेटा, एक साल का सवाल आपकी जिंदगी का सवाल है। चीज खरीदिए, सस्ती है, अगर क्वालिटी अच्छी है तो सस्ती खरीद लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हर सस्ती चीज जो होती है वह क्वालिटी में बुरी नहीं होती और एक हर महंगी चीज जो होती है वो क्वालिटी में अच्छी भी नहीं होती। तो इन बातों का ध्यान रखें, एकदम परख के ही आपको चीजें खरीदनी है, Test series खरीदनी है, स्टडी मटेरियल परचेज करना है। इसके बारे में, इसके बाद में अगला जो टॉपिक है अपना, अगला पॉइंट जो था अपना वो था बेटा स्टडी मटेरियल। स्टडी मटेरियल ही था अपने थंबनेल में, स्टडी मटेरियल था ना इसमें, हाँ ये रहा देखो स्टडी मटेरियल। चलिए अब स्टडी मटेरियल के बारे में भी अपन चर्चा करते हैं कि हमारा जो स्टडी मटेरियल है वो किस तरह का होना चाहिए। देखो स्टडी मटेरियल इतना ज्यादा वाइड नहीं होना चाहिए कि हमारा सिलेबस ही कंप्लीट ना हो। मतलब एक तो हमारा study material to the point होना चाहिए, दूसरी चीज चैप्टर वाइज प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी होने चाहिए, चैप्टर वाइज प्रैक्टिस क्वेश्चंस होने चाहिए। उसके बाद में गलतियां नहीं होनी चाहिए, चाहिए स्टडी मटेरियल में, नो मिस्टेक्स। देखो एक आध मिस्टेक हो कोई दिक्कत नहीं है बेटा, आदमी है, गलतियां इंसान से ही होती हैं, कोई मानवीय भूल हो जाती है कभी कभार, तो एक आधी मिस्टेक उसको आप नेग्लेक्ट कर सकते हो। बट आप देखें कि हर चौथा पांचवा क्वेश्चन गलत आ रहा है, हर छठे सातवें पेज के ऊपर कोई ना कोई गलती है, तो आप ऐसा स्टडी मटेरियल बिल्कुल भी कंसिडर ना करें। तो स्टडी मटेरियल अपना टू the point होना चाहिए, अकॉर्डिंग टू अपना सीयूईटी सिलेबस और CUET pattern, according to पैटर्न, है ना, according to pattern plus syllabus, इस तरह का आपका जो स्टडी मटेरियल है वो होना चाहिए। इसके बाद में आपको क्या करना है बेटा कि जब आप चीजें पढ़ते हो, स्टडी मटेरियल की बात मैं कर रहा हूं, जब आप कोई भी मटेरियल पढ़ते हो, जब आपने ऐसा विश्वास कर लिया कि हाँ मुझे यहीं से पढ़ना है, इसी इंस्टीट्यूट से पढ़ना है, यही चीजें पढ़नी है, तो फिर आपको वही चीजें पढ़नी है। आप अपना माइंड डाइवर्ट मत करना कि मैं यहाँ से भी खरीद लूँ, वहाँ से भी खरीद लूँ, ये भी ले लूँ, वो भी ले लूँ। ये चीजें आपको अपने मार्ग से भटकाएंगी और आप बहुत कुछ अधिक पढ़ने के चक्कर में जो आपने पढ़ रखा है उसको रिवाइज नहीं करोगे और इस चक्कर में आपके जो मार्क्स हैं वो बहुत ही कम आएंगे। तो जो चीज़ है आपके पास में उस पर हंड्रेड परसेंट भरोसा करें और उसको अच्छे से पढ़ें, तैयार करें। जब आप वो चीज़ें पढ़ें तब आप अपने साथ में ए फोर साइज़ के पेज साथ में रखें, उनमें आपको जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट लगती हैं वो सारी चीज़ें आप बुलेट पॉइंट्स के फॉर्म में इस ए फोर साइज़ के पेज के ऊपर बुलेट पॉइंट्स के फॉर्म में आप लिखते जाएं। जैसे मान लो कि आपके पास में कोई भी एक बुक है, मान लो आपके पास में ज्योग्राफी का स्टडी मटेरियल की एक नोटबुक है और उसमें पेज हैं बेटा 200 पेज, मान के चलो कि उसमें 200 पेज हैं। आपने वो 200 पेज पढ़े और बुलेट फॉर्म में नोट्स बनाए, तो ये वाले पेज कितने बचे बने आपके, आपने 20 पेज के नोट्स बनाए। मतलब आपने इसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट मटेरियल जो है वो निकाल के अपने पेजेस में रख लिया। अब मान लो एग्जाम के कुछ दिन कुछ दिन ही बचे हैं, आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि यार पता नहीं कैसे क्वेश्चन आ जाएंगे, कैसे क्वेश्चन आ जाएंगे, तो बेटा ये है आपका कॉन्फिडेंस का कैप्सूल। अब यहाँ पे ये कैप्सूल का काम करेगा। अब आप ये कैप्सूल एक बार पढ़ोगे, सिर्फ 20 पेज ही तो है, 20 पेज है यार, आपने सब चीजें ये पढ़ रखी हैं पहले से। ये 20 पेज आपने यहाँ 200 पेज के अंदर अच्छे से पढ़ रखे हैं, आपके ही छांटे हुए हैं, आपके ही बनाए हुए हैं, आपके ही लिखे हुए हैं, तो इनको पढ़ने में तो क्या ही जोर रहेगा, 3-4 घंटे में लपेट दोगे इनको। और ये कैप्सूल लेते ही फिर आपका कॉन्फिडेंस शानदार ऊपर जाएगा। तो अब बताओ निकलेगा एग्जाम शानदार तरीके से, अच्छे मार्क्स आएंगे। तो इस तरह की स्टडी मटेरियल जो है उस तरह से आपको इसको फॉलो करना है, स्टडी मटेरियल को, अपनी स्ट्रेटेजी को इसको फॉलो करना है। तो अपन जल्दी ही मिलते हैं अगले अपने वीडियोस के साथ में, जिसमें अपन बातचीत करेंगे साइंस के बच्चों के लिए और कॉमर्स के बच्चों के लिए, एग्रीकल्चर वाले बच्चों के लिए। और आप जिस भी क्वेश्चन के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं, आप वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर आप सभी कमेंट जरूर करें, ताकि आपको हम बहुत ही प्यारी सी, बहुत ही सटीक सी इन्फॉर्मेशन दे सकें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ऐप जरूर डाउनलोड करें। जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट प्यारे से इंफॉर्मेशनल एजुकेशनल वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।